आज मैं आप लोग के साथ मठर की कचोड़ी की रेजपी शेयर करूँगी ये बहुत जादा खसता कचोड़ी बनेगी और बहुत जादा टेस्टी कचोड़ी बनेगी है ये हलवाई से भी जादा टेस्टी कचोड़ी बनेगी है गर पे बनाएंगे तो आप बहुत खाने में नीमी लगती है इसके लिए मैंने दिया आधा कटोरी मढझा और इसको मैं पीस लोंगी Mr. seu और मैं डालूंगी 4 हरी मिर्च और इन्हें तोड़ने मैं डाल दूंगी इस pan और देखो मैंने इने पीस लिया है और एक ये प्याज है मैंने इसे कट कर लिया है तोड़ा सा धनिया है इसे भी कट कर लिया फ्राइपिन में प्तेर रखा है दो चमश इसमें डाल देंगे हम प्याज पारिक जो कट करके रखा है मैंने एक अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा आदा चमश मैंने जीरा डाल दिया है इसमे इसे दो मिनट के लिए हम बूरेंगे इसे ज़्यादा नहीं बूरना है हमें दो मिनट बाद हम इसमें जो मटर है जो हमने पीस रखिया है वो डाल देंगे और पांस सेकी तक हम इसे ऐसे पूरेंगे इसे इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमाग आदा चमश आदा तर चमश चाट मसाला और थोड़ी से हम इसमें डालेंगे हींग हींग मैंने डाल दिया है और इसमें हम डाल देंगे और एक आलू डाला है मैंने इसमें एक आलू डाला है आदा कटोरी में इसे ज़्यादा आलू नहीं करना है और इसमें हम डाल देंगे छोले मसाला आदा चमश में इसमें छोले मसाला डालतूँगी और देगी मिर्श डाल दी इसमें इसे अच्छा कलर भी आ जाएगा और चित पटी भी हमारी कचोड़ी बनेगी और इसमें जो हरा धनिया है मैंने गैस के क्लेम को कर दिया है बन और इसमें डाल दिया हरा धनिया इसे ठंडा होने देते हैं जब तक हम इसका डो लगाएंगे देग काटोड़ी मैदली है मैंने इसमें और थोड़ी से अजवाइन डालेंगे इसमें थोड़ा से इसमें डाल देंगे नमक इसमें डालेंगे और गेनो इसे बहुत जादा टेस्टी बनती हैं अमारी कचोड़ी और इसमें मैंने आधा कटोड़ी से भी कम मैंने कहीं लिया है देसी की बचाएगा इसमें मैं पांच चम्मर्च इसमें डाल दूँगी ऑईल की हमें इसमें मोयम यह देखें इतना सा बचाएगा है हमें यह अच्छे से मिलाना है देखें बिल्कुल एक मुठी हैसी बन जाएगे बस यह परफेक्ट है हमारी लिए कचोड़ी के लिए तो अब डूब बनाएंगे अच्छा सा डूब बना देंगे इसका और इसे डूब लगने के बाद इसे हम पांच मिट लिए रेस्ट करने देंगे पांच मिट लिए हम रखतेंगे इसे बाद एक पांच मिट बाद हमारा तयार होगा है डूब कचोड़ी बनाने के लिए अब इसकी हम बॉल्स बना लेते हैं चोटी-चोटी सी सब मैंने एकिसा इसकी बॉल्स बना दी है ऐसी सब बना लूँगी मैं अब बनाऊंगी कचोड़ी यह देखें बॉल यह लिया है मैंने इसे बेल दूँगी पूरी की तरह आप जो स्टपिंग है जो मटर की जो हमने बनाई है पूर बहरेंगे इसमें यह देखें मैं बढ़ दिया इसे और फिंगर की साहता से इसे बंद कर देंगे और उंगली और अंगूठी की साहता से हम इसे हमें बेलना नहीं है इसे यह देखें इसे करके हम सब कचोड़ियों को बनाएंगे जहां से खुलेगी वहां से अंगूठे और उंगली की साहता से से लॉक कर देंगे हम यह देखें विल्कुल ऐसे बनाना है हमें यह देखें यह खुला है अभी मैंसे लॉक कर दूगी ऐसी हमें कचोड़ियों सब बनानी है यह देखें बहुत अच्छी कचोड़ी बनके तयार जाएगे यह देखें मैंने जो खुला था उसे लॉक कर दिया ऐसे यह बहुत अच्छी कचोड़ी बनकी तेयार होती है यह समोसी से भी जादा बहुत जादा टेस्टी कचोड़ी बनती है यह देखे मैंने कर दिया अच्छे से लॉक यह बनकी हमारी कचोड़ी एसी मैंने सब कचोड़ी बना के रख लिया है वैसी करना है सबको और यह तील होगी हमारा करम अब हम कर लेते हैं इसमें फ्राई और जो हम फ्राई करेंगे वो ना लो में करेंगे ना हाई में मीडियम होनी चाहिए गैस की फ्लेम एकच ही करके मैं सब डाल दूगी इसमें कैस की जो फ्लेम हैवे में मीडियम है अगर हाई करेंगे तो बाहर से क्रिस्प豫 जाहेगा अंदर से कुक नहीं होगी अगर low कर देंगे तो ये जो है तेल पी लेगी तो इसलिए हमें medium में फ्राई करना है ये देखे हमारी अब फ्राई हो जाएंगी है और बहुत ज्यादा अच्छी लगती है कचोड़ी इन्हें हम पलर देंगे ये देखे हमारी बन गई कचोड़ी है और विसमें लीगा लीटू यू लीग्मिट विसमें लीगा लीटू यू लीग्मिट और बहुत ज्यादा देखो सॉप्ट बहुत अच्छी से कचोड़ी बन गया हमारी क्रिस्पी कचोड़ी बनिए देखो बहुत ज्यादा गरम है कचोड़ी ये देखे और खाने में भी बहुत ज्यादा टेस्टी है झाल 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 झाल